class 10 के बाद आपको तीन अलग-अलग रास्ते आपको दिखेंगे, एक साइंस के रूप में, एक कॉमर्स के रूप में और एक आर्ट्स के रूप में। यानी कि ये तीन रास्ते, तीन आपके स्ट्रीम हैं और इनमें से अगर आपने एक राइट सिलेक्ट कर लिया तो आपका करियर जो है काफ़ी अच्छा बन जाएगा। लेकिन अगर आपने गलत डिसीजन ले लिया तो आप जो है सीधे दोस्तों यहाँ पे जो है नीचे धड़ाम से गिरेंगे, यानी कि आपका यहाँ पे पूरी लाइफ डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में आपको जो है राइट डिसीजन जो है मैं आपको लेने में हेल्प करूंगा कि आपको साइंस की तरफ जाना चाहिए, कॉमर्स की तरफ जाना चाहिए या फिर आर्ट्स की तरफ जाना चाहिए। तो ये सवाल के जवाब आपको जो है आज की इस वीडियो में तो मिलेगा ही, साथ में आपको ये भी बताऊंगा कि साइंस, कॉमर्स और आर्ट्स अगर आप लेते हैं तो आपको जो है इन सारे स्ट्रीम लेने के फायदे क्या होने वाले हैं, नुकसान क्या होने वाले हैं। तो जल्दी से हम इस वीडियो की शुरुआत करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा क्योंकि इसी तरीके से इंपॉर्टेंट वीडियो आपको इस चैनल पे मिलने वाला है। अब आइए हम यहाँ पे समझते हैं तीन अलग-अलग पॉइंट्स के माध्यम से कि आपको जो है साइंस की तरफ जाना है या फिर कॉमर्स की तरफ जाना है या फिर आपको आर्ट्स की तरफ जाना है, क्योंकि सवाल आपका यही है कि मैं जो है साइंस लूँ, कॉमर्स लूँ या फिर आर्ट्स लूँ। सबसे पहले यहाँ पे बात करें स्टूडेंट्स तो आपको जो सिलेक्ट करने का जो सबसे बेस्ट तरीका होता है और ये तरीका जो है आपको फॉलो आपको भी करना चाहिए क्योंकि यही वो तरीका है जो आपको बेस्ट डिसीजन लेने में आपको हेल्प करेगा। पहला तरीका क्या है, पहले आपको अपने इंटरेस्ट देखना है, क्योंकि आपने सिर्फ 10th नहीं पढ़ा है, 10th के साथ साथ आप 9th पास करके भी आए हैं, आपने 8 क्लास भी पढ़ा है, तो आपने जो है काफ़ी सारी क्लासेस पढ़ी है। तो आपको अब इतना तो पता लग ही गया होगा कि आपका इंटरेस्ट जो है किस सब्जेक्ट की ओर ज़्यादा है। आपको मैथ पढ़ना अच्छा लग रहा है या फिर जो है आपको साइंस पढ़ना अच्छा लगता है या फिर जो है आपको सोशल साइंस पढ़ना अच्छा लगता है, यानी एसएसटी आपको पढ़ने अच्छा लगता है। तो पहले आप अपने ये इंटरेस्ट को जो है पहचानिए कि मुझे मैथ अच्छी लग रही है, साइंस अच्छी लग रही है या फिर जो है मुझे पढ़ने में एसएसटी अच्छी लग रही है। जब आपको इसका आंसर मिल जाए तो पहला तरीका तो ये है कि आप इस अकॉर्डिंग डिसीजन ले सकते हैं कि मुझे किस स्ट्रीम की ओर जाना चाहिए। यानी कि अगर मैथ अच्छी लग रही है तो मैं कॉमर्स की तरफ जा सकता हूँ, या फिर जो है मुझे साइंस अच्छी लग रही है तो मैं यहाँ पे साइंस स्ट्रीम की तरफ जा सकता हूँ, एसएसटी अच्छी लग रही है तो मैं जो है ह्यूमैनिटीज यानी कि आर्ट्स की तरफ जो है जा सकता हूँ। तो पहला तरीका तो ये है कि आपको जो है इसके थ्रू जो है आप डिसाइड कर सकते हैं कि मुझे किसकी तरफ जाना चाहिए। अब स्टूडेंट्स हम यहाँ पे दूसरे तरीके पे बात करते हैं, लेकिन उससे पहले ही अगर आपने डिसाइड कर लिया है कि मुझे कॉमर्स लेना है तो अब आपकी कॉमर्स की पढ़ाई भी जो है नेक्स्ट लेवल होने वाली है, क्योंकि अलग सर जो है यहाँ पे आप लोग के लिए लेके आए हैं कॉमर्स वाले बच्चों के लिए कॉमर्स वाला, जिसके तहत जो है इलेवंथ में कॉमर्स की पढ़ाई और ट्वेल्थ में कॉमर्स की पढ़ाई जो है वो आपकी नेक्स्ट लेवल होने वाली है, क्योंकि आप लोग के लिए यहाँ पे जो है शानदार बैचेस जो है यहाँ पे लॉन्च किया गया है। Aarambh 2025 बैच जो क्लास इलेवंथ के कॉमर्स वाले स्टूडेंट्स के लिए है, और साथ ही साथ जो है Kautilya 2025 बैच जो क्लास ट्वेल्व के कॉमर्स वाले स्टूडेंट्स के लिए है, और साथ ही साथ जो आरंभ बैच है या फिर जो Kautilya बैच है इनका एक प्रो वर्जन भी जो है यहाँ पे लॉन्च किया गया है। सारी चीजें बात करेंगे कि आपको किस में एनरोल करना चाहिए। कॉमर्स की पढ़ाई जो है वो आपकी नेक्स्ट लेवल होने वाली है और इस बात से पता चलता है आप लोग यहाँ पे जिस बैच में भी इनरोल करेंगे तो आपकी जो है केवल एक सब्जेक्ट की पढ़ाई नहीं होगी, आपकी जितने भी कॉमर्स के सब्जेक्ट हैं सभी के सभी सब्जेक्ट आप पढ़ने वाले हैं, यानी पूरी कंप्लीट कॉमर्स की आपको पढ़ाई होने वाली है। जैसे कि बात करें तो आप लोग स्क्रीन पे देखिए, accountancy, business, math, economics, English जैसे जितने भी सब्जेक्ट हैं सबकी आपको कंप्लीट यहाँ पे स्टडी आपको मिलने वाली है। रिकॉर्डेड लेक्चर्स आपको मिलेंगे, लाइव लेक्चर आपको मिलने वाला है, नोट्स आपको मिलने वाला है, डेली प्रैक्टिस पेपर जैसी जितनी भी आपको चीज़ें हैं जो आपकी स्टडी को बेटर बनाएगी वो सारी चीज़ें जो है इस बैच में आपको मिलने वाला है। और एक सबसे बड़ी अच्छी बात बताऊं तो अगर आप कॉमर्स की इलेवंथ की या फिर जो है क्लास ट्वेल्व के स्टूडेंट्स कॉमर्स की जो है अगर प्रो लेवल की जो है स्टडी करना चाहते हैं तो आपके लिए यहाँ पे प्रो बैचेस भी है। Aarambh Pro 2025 class eleventh के लिए, Kautilya Pro 2025 जो यहाँ पे क्लास ट्वेल्व के लिए है। तो अगर आप इस प्रो बैच में इनरोल करते हैं तो आपको सारी क्लासेस यानी जितनी भी आपको बेनिफिट्स है, आपकी recorded class, notes, daily practice paper, live lecture जैसी सारी चीज़ें जो है आपको मिलती ही है। इसके साथ साथ आपको मिलता है यानी कि प्रो बैच में आपकी प्रो स्टडी के लिए आपको मिलती है हार्ड कॉपी जो है, यानी हार्ड कॉपी में आपको स्टडी मटेरियल सारी चीजें मिलती है। इसके अलावा जो है मास्टर टेस्ट सीरीज जो है आपको यहाँ पे पूरा कंप्लीट मिलने वाला है विथ इवोल्यूशन, यानी कि प्रो लेवल के स्टडी के लिए आपकी प्रो जो है यहाँ पे सारी चीजें मिलने वाली है। तो ये दोनों जो आपका बैचेस है, इन दोनों बैचेस का जो है लिंक प्यारे स्टूडेंट्स मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और इस वक्त की सबसे बड़ी अच्छी खबर की बात करूं तो दोस्तों यहाँ पे जो चारों अलग अलग जो कोर्सेस हैं यानी कि Aarambh 2025, Aarambh Pro 2025, Kautilya 2025 और Kautilya Pro 2025, इनके प्राइजेस में दोस्तों ढेर सारा डिस्काउंट अभी आपको मिल रहा है। तो अभी राइट टाइम है जल्दी से आपको इनरोल करने का। डिस्क्रिप्शन में जो आपको लिंक दिया है जाइए वहां पे जल्दी से इनरोल करिए। और स्पेशल ऑफर आप लोग के लिए, केवल आप लोग के लिए दोस्तों, कुछ लिमिटेड स्टूडेंट्स के लिए है, तो ये ऑफर आपके हाथ से मिस ना हो। आप लोग स्क्रीन पे कोड देख रहे हैं S I K H E two hundred. अगर आप इस कोड का इस्तेमाल करेंगे तो दोस्तों आपको एडिशनल जो है तो टू हंड्रेड का जो है आपको स्पेशल डिस्काउंट मिलने वाला है, जो हमारे सब्सक्राइबर्स के लिए होने वाला है। तो जल्दी से जाइए, जल्दी से जाके इनरोल करिए। अब आप में से काफी सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जिनका कहना होगा कि मुझे तो यहाँ पे पता ही नहीं लग रहा कि मेरा इंटरेस्ट क्या है, क्योंकि मुझे साइंस भी अच्छा लगता है, मुझे मैथ भी अच्छा लग रहा है और मुझे एसएसटी भी अच्छा लग रहा है। तो ऐसे में जो है मैं कैसे डिसाइड करूं कि मुझे किसकी तरफ जाना चाहिए। तो दूसरा तरीका ये है, यानी कि आप दूसरे तरीके पे बात करें तो दूसरा तरीका ये है कि आपको अपने मार्क्स देखने चाहिए, क्योंकि मार्क्स भी एक बहुत ही अच्छा तरीका होता है यहाँ पे डिसाइड करने के लिए कि आपको किस स्ट्रीम में जाना चाहिए। यानी कि पूरी तरीके से मैं मार्क्स से तो यहाँ पे सेटिस्फाइड नहीं हूँ कि मार्क्स के भरोसे ही आपको चले जाना चाहिए, लेकिन जो है मार्क्स भी काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प कर देता है कि आपको जो है किस स्ट्रीम की ओर जाना चाहिए। तो मार्क्स को लेकर मैं बात करूं तो अगेन जो है आपको यहाँ पे देखना है, आपने अभी तक जो भी क्लासेस का एग्जाम दिया है, आपने अभी टेन दिया है, टेन में के बाद जो है टेन से पहले आपने नाइन दिया है, एट दिया है, सेवन दिया है, तो इन सभी क्लासेस में जो आपने पढ़ाई की है, इन सभी क्लासेस में पढ़ाई के दौरान जो है आपके सबसे ज़्यादा मार्क्स जो है किस सब्जेक्ट में आते रहे हैं।
अगर साइंस में आता रहा है तो यानी कि इसका मतलब ये है कि आपकी साइंस अच्छी है और आपको साइंस में ही आगे जाना चाहिए। अगर आपके मैथ में ज़्यादा अच्छे नंबर आते रहे हैं, आपको मैथ करना अच्छा लगा है और आपके मैथ में जो है आपका इंटरेस्ट ज़्यादा है तो आपको कॉमर्स की तरफ आपको जाना चाहिए। और या फिर जो है आपको एसएसटी अच्छा लगा है, आपको थ्योरेटिकल जो है सारी चीज़ें, हिस्ट्री, ज्योग्राफी जैसी चीज़ें आपको अच्छी लगी है और इसी में आपके ज़्यादा नंबर आए हैं तो आपको आर्ट्स की तरफ जाना चाहिए। तो ये तो रहा आपका दूसरा तरीका जिससे आप जो है यहाँ पे ये पहचान सकते हैं कि मुझे जो है यहाँ पे किस स्ट्रीम में जाना चाहिए। यानी कि अगर आप अभी भी जो है डिसाइड नहीं कर पाए हैं तो आपको तीसरा तरीका की तरफ आपको जाना चाहिए, यानी कि करियर इंटरेस्ट आपको देखना है। यानी कि करियर इंटरेस्ट आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे अगेन आपको हेल्प करेगा स्ट्रीम सिलेक्शन में। करियर इंटरेस्ट का मतलब आपको जो है यहाँ पे आपको डॉक्टर बनना है या फिर आपको इंजीनियर बनना है या फिर जो है आपको डॉक्टर इंजीनियर से हटकर जो है आपको स्पोर्ट्समैन बनना है, चाहे, चाहे क्रिकेटर हो सकता है या फिर फुटबॉलर हो सकता है या फिर जो है जो भी स्पोर्ट्स आपको, जो इसमें भी आपका इंटरेस्ट है, आप स्पोर्ट्स में जाना चाहते हैं या फिर जो है आपको डांस पसंद है तो आप डांसिंग में जाना चाहते हैं या फिर आपको पेंटिंग पसंद है तो आप पेंटिंग में जाना चाहते हैं, तो आप अपने करियर इंटरेस्ट को देखिए। अगर आपका करियर इंटरेस्ट जो है डॉक्टर की तरफ है या फिर जो है इंजीनियर की तरफ है तो आपको साइंस की तरफ जाना चाहिए। या फिर जो है अगर आपको जो है यानी कि आपको जो है डॉक्टर इंजीनियर कुछ नहीं बनना, आपका इंटरेस्ट तो खेल में है, आपको क्रिकेट बहुत अच्छा आपको खेलना आता है, तो आपको जो है सिंपली जो है आर्ट्स की तरफ आपको चले जाना चाहिए। क्योंकि आर्ट्स स्ट्रीम जो है अगर आप लेंगे तो आपको आर्ट्स स्ट्रीम जो है आपको स्पोर्ट्स में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाला है। अगर आपको डांसिंग पसंद है तो अगेन आपको आर्ट्स स्ट्रीम काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प करेगा। पेंटिंग आपको पसंद है तो अगेन आपको आर्ट्स काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। और अगर आपको जो है यहाँ पे सीए या फिर जो है मैथमेटिक्स से यानी मैथ के साथ आपको खेलना है आपको जो है, तो यहाँ पे जो है आपको किसकी तरफ जाना चाहिए, आपको यहाँ पे कॉमर्स की तरफ जाना चाहिए। आपको जो है सीए बनना है, अकाउंटेंट बनना है, तो ये सारी चीज़ें आपको करनी है। बैंक वगैरह में आपको जो है जॉब्स चाहिए, तो ये सारी जितनी भी जो आपके जॉब हैं, जो आपके यहाँ पे पूरे कैलकुलेशन बेस है, जो आपके पूरा मैथमेटिक्स बेस जो है आपका जॉब है, तो ये सारी चीज़ें जो है आपको यहाँ पे कॉमर्स में मिल जाएगा। और जितनी भी टेक चीज़ें हैं, जो टेक्नोलॉजी हो गया, जितनी भी जो है बायोटेक्नोलॉजी हो गया, तो ये सारे जो टेक है वो आपके यहाँ पे साइंस के अंदर आता है। तो आपको अगर टेक्नोलॉजी पसंद है तो आप साइंस की तरफ जाइए। आपको जो है यहाँ पे मैथमेटिक्स यानी मैथ के नंबरों के साथ आपको खेलना पसंद है तो आप कॉमर्स में जाइए। और आपको जो है स्पोर्ट्स खेलना आपको पसंद है, आपको डांस करना पसंद है, आपको सिंगिंग करना पसंद है, आपको लॉयर बनना है या फिर जो है आपको जर्नलिस्ट बनना है, एक्टर आपको बनना है, तो आपको आर्ट्स की तरफ जाना चाहिए। तो ये यहाँ पे तीसरा तरीका है जो आपको यहाँ पे हेल्प करेगा कि आपको जो है यहाँ पे किस स्ट्रीम में जाना चाहिए। अब ये तीनों को जानने के बाद जो है आप, मुझे लगता है आप में से शायद ही किसी बच्चों के पास अब भी डाउट होगा कि मैं जो है यहाँ पे साइंस लूँ, कॉमर्स लूँ या आर्ट्स लूँ। अगेन जो है वीडियो को यहाँ पे पीछे करिए, फिर से तीनों पॉइंट को देखिए और तीनों पॉइंट को देखने के साथ साथ जो है आप यहाँ पे एक जगह आराम से बैठ जाइए और जो मैंने तीनों पॉइंट बताया, पॉइंट नंबर वन के आगे जो आपका आंसर है वो लिखिए, पॉइंट नंबर टू के आगे जो आपका आंसर है वो लिखिए, पॉइंट नंबर थ्री के आगे जो आपका आंसर वो लिखिए। और तीनों जब आप लोग एक पेपर पे लिख लेंगे तो आपको जो है एज it is जो है आपको खुद आंसर वहां पे मिल जाएगा कि आपको किस स्ट्रीम की तरफ जाना चाहिए।
अब नीचे कमेंट करके बताइएगा आप लोग कौन सा स्ट्रीम की ओर जाने वाले हैं। जय हिंद दोस्तों।